नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार द्वारा आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया अलग-अलग राज्य में अलग-अलग स्तर पर की जा रही है। अगर आप भी आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन करने के इच्छुक हैं या फिर आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, दोस्तों आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। और साथ ही आपको बता दें जो आपने कमेंट किए हुए हैं दोस्तों, हमने उसकी एक और लिस्ट बना ली है जिसके तहत आपको जानकारी देने वाले हैं कि किस राज्य में कितनी वैकेंसी निकाली जा रही है। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इन जिलों में सुपरवाइजर के पदों पर भी वैकेंसी निकाली जाएगी। जी दोस्तों, सुपरवाइजर के पदों पर यहाँ पर भर्ती भी की जाएगी और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, आंगनवाड़ी सहायिका, दोस्तों इन चारों पदों पर यहाँ पर आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। और वह किस तरह से आप कर सकते हैं, यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताई जाएगी। तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। और दोस्तों हमने आपके कमेंट पर ऑलरेडी दो वीडियो बना दी है। अगर इस वीडियो में आपका ज़िला ना मिले तो दोस्तों आप उन दो वीडियो को देख लेना, हम उनका जो लिंक है वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, क्योंकि हमने उसमें संपूर्ण जानकारी आपको दी हुई है कि आपका जो ज़िला है उसमें कब आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन शुरू होने वाले हैं और किस तरह से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। दोस्तों यह तीसरी वीडियो है जिसके जरिए हम आपके कमेंट का जवाब दे रहे हैं। इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको ज़िले वाइज बताएंगे कि किस ज़िले में कितनी वैकेंसी है और सुपरवाइजर के पदों पर किस किस ज़िले में आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। तो दोस्तों बस आपसे इतनी गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं दोस्तों। आपका इतना तो बनता ही है कि आप वीडियो लाइक करें। आपका लाइक करने का, शेयर करने का कुछ नहीं जाता दोस्तों, पैसा नहीं कटता है, ठीक है। दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको लेकर चलते हैं उन ज़िलों की ओर जिन ज़िलों की हमने आपकी लिस्ट बनाई हुई है। कब आवेदन होएगा, अंतिम तिथि क्या है और किस तरह से आपको यहाँ पर आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन करना है। साथ ही दोस्तों आपके कमेंट में एक और जानकारी पूछी गई है, वह है कि आय पति की लगेगी या पत्नी की लगेगी या पिता की लगेगी, वह भी आपको इस विस्तार पूर्वक बताया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप जिले की ओर लेकर चलते हैं।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार द्वारा आंगनवाड़ी के तहत अभी तक तीन राज्यों में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई है, जिसके तहत ऑनलाइन आवेदन भी किए जा रहे हैं और उनकी अंतिम तिथि भी सरकार द्वारा निर्धारित की गई है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर तीन राज्यों में, दोस्तों पहले तो हम आपको वह राज्य बता देते हैं। नंबर एक पे आता है अब दोस्तों आपका यूपी यानी के उत्तर प्रदेश, ठीक है दोस्तों। फिर नंबर दो पे आता है आपका राजस्थान, नंबर तीन पे आता है आपका कर्नाटक। दोस्तों इन राज्यों में आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई है और उनकी अंतिम तिथि भी निर्धारित की गई है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे आगे जानकारी दे देते हैं, आंगनवाड़ी के इन पदों पर भर्ती निकाली गई है। जो दोस्तों वह पद हैं आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और आंगनवाड़ी सहायिका, anganwadi supervisor के पदों पर यहाँ पर वैकेंसी निकाली जा रही है। दोस्तों आपको बता दें कि supervisor की भर्ती केवल उन जिलों में, उन राज्यों में निकाली जाएगी जिन जिलों में तो supervisor की वैकेंसी खाली होगी, यानी कि जिस जिले में, जिस राज्य में supervisor के पद खाली होंगे वहीं पर supervisor की आवेदन शुरू किए जाएंगे। वहीं पर आप आवेदन कर सकते हैं जिस जिले में उनके पद खाली होंगे। अब दोस्तों आपको लेकर चलते हैं उन जिलों की ओर जिन जिलों के आपने हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट किया हुआ है। दोस्तों नंबर एक पर आता है आपका हरदोई, नंबर दो पे आता है चंदौली, नंबर तीन पे आता है दोस्तों कानपुर, नेक्स्ट आता है आपका मथुरा, संत कबीर नगर, मिर्जापुर, बांदा, वाराणसी, गोरखपुर, फतेहपुर। दोस्तों यह जिले वह जो आपने कमेंट किए हुए हैं। अब दोस्तों इन जिलों में बता दें आपको, इन जिलों में, जी हाँ दोस्तों, इन जिलों में सरकार द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि 15 और 16 अप्रैल में इन जिलों में आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। अब दोस्तों जो नेक्स्ट ज़िले हैं आपको उनकी ओर लेकर चलते हैं। दोस्तों उसके लिए पहले आपको बता दें कि आपके पास क्या क्या दस्तावेज चाहिए और आय किसकी लगने, आई मीन किसकी लगेगी, पति की, पत्नी की या फिर पिता की। दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पर आपकी जो योग्यता है उसके प्रमाण पत्र होने चाहिए। अगर आप, आपकी जानकारी बता दें दोस्तों, अगर आप आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री के पद पर आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं या फिर मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री के पद पर आप ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर दसवीं और दोस्तों बारहवीं, जी दोस्तों दसवीं बारहवीं के डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। अगर आप आंगनवाड़ी सहायिका के पद पर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास पाँचवीं की जो सर्टिफिकेट है दोस्तों वह आपके पास होना चाहिए। ये दस्तावेज आपके पास होने चाहिए। आप किसी भी पद पर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। साथ ही मूल निवास आपके पास होना चाहिए, आपका जाति प्रमाण आपके पास होनी चाहिए, आयु प्रमाण आपके पास होना चाहिए। और दोस्तों अगर आप एक शादीशुदा हैं तो आपके पास विवाह प्रमाण पत्र होना चाहिए। साथ ही आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। और दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर आपके पास दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी होने चाहिए। अब बात आती है दोस्तों आय की। अब आय किसकी चाहेगी वह भी जान लीजिए। दोस्तों यहाँ पर अगर आपकी शादी हुई है तो आपका जो आय है वह पति का होना है। जी दोस्तों पति का आय होना है। अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो वह आय पिता का चलेगा। जी दोस्तों पिता का आपका आय चलेगा। दोस्तों यह दो जानकारी हमने दे दी है। अगर आपकी शादी हुई है तो पति की, अन्यथा पिता की इसमें आय चले, क्योंकि दोस्तों जो परिवार का मुखिया होता है आय उन्हीं की चलती है। अब दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, विधवा, तलाकशुदा, परिवक्ता संबंधित दस्तावेज आपके पास होने चाहिए, तभी आप आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। अब दोस्तों जो आगे जिले दिए गए हैं उनके बारे में भी आपको बता देते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें। नेक्स्ट है दोस्तों मैनपुरी, महोबा, इटावा, उन्नाव। नेक्स्ट है दोस्तों जौनपुर, गौतम बुद्ध नगर, मुजफ्फरपुर, फिर आता है जालौन, मेरठ, मुजफ्फरनगर। दोस्तों यह जिले वे हैं जिनमें सरकार द्वारा आंगनवाड़ी के तहत 16 अप्रैल के बाद आंगनवाड़ी की ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। यानी कि दोस्तों जो उत्तर प्रदेश के आठ जिले हैं उनमें सरकार ने ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई है और लास्ट डेट यहाँ पर 16 अप्रैल रखी गई है। लेकिन जो सरकार का नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें दोस्तों बताया गया है कि जब तक इन आठ जिलों की ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त नहीं हो जाती, यानी कि 16 अप्रैल तक, तब तक इन जिलों में आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन नहीं किए जाएंगे, कोई भी विज्ञापन जारी नहीं किया जाएगा। जब भी इनका दोस्तों आंगनवाड़ी के तहत जो यहाँ पर आवेदन किए जा रहे हैं इनकी अंतिम तिथि समाप्त नहीं हो लेती, इनका कार्य समाप्त नहीं हो लेता, तब तक इन जिलों में आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन नहीं किए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर 16 अप्रैल के बाद ही इन जिलों में आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। अब दोस्तों जो नेक्स्ट जिले हैं उनके बारे में भी आपको बता देते हैं।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो नेक्स्ट ज़िले हैं। दोस्तों आपको बता दें यहाँ पर आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और सहायिका के पदों पर हमने आपको बता दिया है कि यहाँ पर हाई स्कूल ट्वेल्थ और दोस्तों न्यूनतम पाँचवीं पास होना चाहिए। एक बात और बता दें दोस्तों आपको, केवल आपके दसवीं तक ही दोस्तों जो मेरिट का चयन होगा वह केवल आपका मेरिट के हिसाब से ही किया जाएगा। जो आपका चयन होगा वह मेरिट के हिसाब से होगा और दोस्तों दसवीं बारहवीं के नंबर ही जोड़े जाएंगे, आपकी कोई ग्रेजुएशन के नंबर इसमें नहीं जोड़े जाएंगे। अगर supervisor के पद हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर ग्रेजुएशन के नंबर जुड़ सकते हैं, अन्यथा आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और आंगनवाड़ी सहायिका के लिए दस बारहवीं से ऊपर कोई अंक नहीं जोड़े जाएंगे। अब दोस्तों जो नेक्स्ट ज़िले हैं उनकी ओर आपको लेकर चलते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो आंगनवाड़ी के तहत चयन किया जाएगा फर्स्ट नंबर पर उन परिवारों का किया जाएगा जो गरीब रेखा से नीचे यापन करते हैं। दोस्तों वहीं यह हमने आपको बता ही दिया है कि वह मेरिट तैयार करने में स्नातक तक के अंकों को शैक्षिक गुणांक में जोड़ा जाएगा, लेकिन इससे ऊपर की जो योग्यता होगी वह अंक नहीं जोड़े जाएंगे। यह हमने आपको स्पष्ट रूप से बता दिया है। ठीक है दोस्तों, अब जो नेक्स्ट जिले है यहाँ पर आता है बागपत, बहराइची, बहराइच और दोस्तों बाराबंकी, संभाल। नेक्स्ट है दोस्तों आपका सुल्तानपुर, कौशाम्बी, हरदोई, कानपुर, कानपुर नगर। दोस्तों यह ज़िले वे हैं जो आपने हमें कमेंट कर भेजे हैं। तो दोस्तों इन ज़िलों में भी आंगनवाड़ी के तहत 16 अप्रैल के बाद ही आंगनवाड़ी के तहत ऑनलाइन आवेदन शुरू किए जाएंगे। अब दोस्तों अगर आपके अब भी कोई ज़िले छूट गए हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे और इसी तरह से आपकी, आपके ज़िलों की लिस्ट बनाकर आपके सामने पेश करेंगे। बस दोस्तों आपसे गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि हम आपके लिए इतनी जानकारी इकट्ठा करते हैं, आपके सामने लाते हैं। तो दोस्तों आपका इतना तो बनता ही है कि एक लाइक करें। दोस्तों ज़रूर हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली जो वीडियो है वह आप तक पहुंच सके, आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों जब भी इन ज़िलों में सरकार द्वारा विज्ञापन जारी किया जाता है, ऑनलाइन आवेदन शुरू किए जाते हैं इन ज़िलों में, तो सबसे पहले हम आपको इस चैनल के माध्यम से जानकारी जरूर देंगे। उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। ठीक है दोस्तों, अगर अब भी आपका कोई सवाल रह गया है, आपकी कोई समस्या है, आपका इसमें कोई सुझाव है तो दोस्तों आप हमें कमेंट करिए, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। इस चैनल के माध्यम से हर किसी के कमेंट का जवाब दिया जाता है।
अब दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप भी कोई जिला रह चुके हैं तो आप हमें कमेंट करिए। कुछ व्यक्तियों का ये कहना है कि हमारे कमेंट का तो जवाब आप दिया ही नहीं जाता, लेकिन दोस्तों हम आपको बता रहे हैं अब की बार उन जिलों के साथ साथ उन कमेंटरों के नाम भी लिए जाएंगे जो कमेंट करेंगे। किसने किस ज़िले के लिए कमेंट किया है उनके नाम भी यहाँ पर अगली वीडियो में लिए जाएंगे। अगर आपकी कोई समस्या है, कोई जिला जिला छूट गया है तो दोस्तों आप हमें कमेंट करिएगा, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।